जी हाँ दोस्तों, ये देखिए, ये जो कमेंट है ना, ये कमेंट आया था कुलवीर सिंह जी का, जिन्होंने अभी थोड़ी देर पहले आया था। आ, उन्होंने पूछा था कि सर जी सब ठीक हो गया क्या, प्लीज़ वीडियो डालें, ठीक है। तो मैंने क्या है कि सुबह जब वीडियो डाले थे ना, एक अधिगम का डाल दिया था, एक शिक्षाशास्त्रीय मुद्दे फर्स्ट का एक वीडियो और डाला था मैंने, ठीक है। वो वीडियो मैंने डाले थे तो एकदम जोश में डाले थे, क्योंकि मैंने कहा कि सब ठीक है, गुजरात के आधे मेहमान तो चले गए थे और अब थोड़े बहुत बचे हैं, वो यहाँ पे रुके हुए आराम से घूम रहे, वो मुझे कोई टेंशन नहीं थी। मैंने आराम से वो वीडियो डाल दिए थे और मेरे सिस्टर की तबीयत भी कल तक तो आज सुबह तक ठीक थी, तो मैंने वो वीडियो अपलोड कर दिया। लेकिन क्या हुआ कि बाद में नौ या दस दस बजे के बाद में उनकी तबीयत फिर से ख़राब हो गई, तो उनको फिर से हॉस्पिटल में भर्ती करवाया, सोनोग्राफी ये सारे सारे कुछ करवाए, ठीक है। तो मैं पूरा दिन वहाँ पे चला गया, नहीं तो आज आपको कम से कम दस वीडियो मिल जाते थे, है ना। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि देखिए, मुझे जैसे ही टाइम मिलेगा मैं वीडियो अपलोड करते रहूँगा और ऐसा कुछ नहीं है। देखना जब मैं फ्री हो जाऊँगा ना एकदम, तब देखना एक दिन में कम से कम हम हर सब्जेक्ट का, जैसे कि हिंदी है ना, तो उस दिन पूरे दिन हिंदी ही चलाएंगे, हिंदी को कंप्लीट कर देंगे। जैसे कि एक या दो दिन लगातार हिंदी हिंदी चलाएंगे ना, साइकोलॉजी है तो साइकोलॉजी चलाएंगे, संस्कृत है तो संस्कृत चलाएंगे, फिर एसएसटी ले लेंगे ना। इस प्रकार से मैं सिलेबस तो मैं कंप्लीट करवा के ही रहूँगा ना। तो चलिए अब देखिए, अब पढ़ते हैं हम विशेषण। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीएस, आप देख रहे हैं Guruji for any Indian exam YouTube channel, जहां पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम पढ़ेंगे विशेषण। हिंदी के अंदर मैंने संज्ञा और सर्वनाम पढ़ा दिए हैं और बहुत कुछ टॉपिक करवा दिया, आप देख ले, प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे आपको। देखिए आज हम विशेषण पढ़ने वाले हैं और विशेषण के अंदर एक question 2017 हाई कोर्ट के पेपर में आया था। क्या question आया था कि संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। ये question था और यहाँ तक question था कि भाई संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, तो उनको क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। विशेषता मतलब गुण, दोष, संख्या, परिणाम, आधार, इनके आधार पर जो विशेषता बताई जाती है ना, तो उस शब्द को कहते हैं विशेषण। तो सोचिए, यही तो ये question भी आ गया और यहाँ से आपको परिभाषा भी याद हो गई है ना। तो आपको ऐसा सोचना है कि भाई जो चीज़ आप ध्यान नहीं देते हो ना, ऐसे ऐसे question एकदम नॉर्मल लगने वाले question भी एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। देख लीजिए अभी 2017 की बात है और ये 2017 के अंदर पूछा गया था, राजस्थान हाईकोर्ट के अंदर ये पेपर आया था, इसके अंदर ये question पूछा गया था, ठीक है। तो पहली परिभाषा आपको पता होगी कि संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। चलिए अब मैं आपको उदाहरण के माध्यम से बता देता हूं कि किस प्रकार से ये बात होती है। तो देखिए इसके अंदर एक उदाहरण लिखा है कि काली गाय अधिक दूध देती है। जो काली गाय है वो अधिक दूध देती है, चाहे काली हो चाहे सफ़ेद हो चाहे कैसी हो, कुछ भी नाम आता ना यहाँ पे, तो वो क्या होता, विशेषण होता। तो देखिए यहाँ पे गाय और दूध, और अभी हमने ऊपर क्या पढ़ा था आपको पता है, ऊपर हमने पढ़ा था कि भाई संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता। तो यहाँ पे देखिए ना आप, यहाँ पे ये संज्ञा शब्द है, ये भी संज्ञा शब्द है। गाय की विशेषता बताइए, ये काली है, दूध यानी ये अधिक है, दूध की मात्रा कितनी अधिक है। तो ये दो विशेषता हुई कि नहीं हुई, मुझे ये बताइए। तो बस इतनी सी बात है कि संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द कौन से, विशेषण कहलाते हैं। अब आपको ये इस उदाहरण से पता चल गया होगा, अभी तक नहीं चला तो देख लीजिए, कुछ लोग आ गए, क्या है क्या, कुछ लोग आ गए हैं। अब आप में से कुछ स्टूडेंट्स ये सोचेंगे सर आपने तो हमें अनिश्चित वाचक सर्वनाम के अंदर भी कुछ बताया था कि कुछ आता ही वो, लेकिन भाई मैं यहाँ पे मैंने आपको वहाँ पे क्या बताया था पता है कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, और यहाँ पे खुद संज्ञा आ गई। वहाँ अगर यहाँ लोग नहीं आते तो हम यहाँ सर्वनाम कर सकते थे, लेकिन यहाँ लोग आ गए। लोगों की विशेषता कितनी क्या बताई जा रही है कि भाई कुछ लोग, कितने लोग आए, कुछ लोग आए। और ये होता है परिमाण। ये जो सर्वनाम के भेद है वो आगे बताऊंगा, अभी नहीं बता रहा हूँ, लेकिन ऐसे ही बता देता हूँ कि ये जो शब्द है ना ये परिमाणवाचक विशेषण है, ये ध्यान रखना है ना। तो आपका ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि भाई सर्वनाम है या विशेषण है। तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि भाई संज्ञा खुद भी यहाँ आ गई, अगर यहाँ संज्ञा नहीं होती तो फिर सर्वनाम कर देते, लेकिन संज्ञा आ गई फिर हमको क्या सोचना, यहाँ तो विशेषण ही होगा ना। ऐसे ऐसे कंफ्यूज मैं दूर करूंगा, आपके आगे आगे चलते जाएंगे जैसे, है ना। तो चलिए आगे देखते क्या है। हाँ, आगे आया है विशेषण और विशेष्य। आगे आया विशेषण और विशेष्य है, तो इसका अर्थ जानना बहुत जरूरी है। लेकिन आपको मैं पहले एक एग्जांपल देता हूँ ना। तो एग्जांपल मैंने दिया है कि मुझे मीठे व्यंजन अच्छे लगते हैं। हाँ, मुझे तो अच्छे लगते हैं ना, अब आपको क्या लगता है वो पता नहीं, लेकिन ये क्या लिखा है कि मुझे मीठे व्यंजन अच्छे लगते हैं। तो भाई मुझे ये बताइए, ये मुझे आ गया, तो ये क्या है, आपको आना चाहिए। चलिए, हाँ, आपने सोचा होगा कि यह है सर्वनाम, मुझे मीठे व्यंजन अच्छे लगते हैं। तो देखिए इसके अंदर जो ये मीठे और व्यंजन, ये दो चीजें आई हैं, है ना। तो ये मीठे और व्यंजन आ गया, दो शब्द आ गए। तो देखिए अब जो शब्द, ये तो एक संज्ञा का कार्य करेगा और ये करेगा विशेषण का, ये संज्ञा और ये विशेषण का कार्य करेगी, है ना। जो संज्ञा या सर्वनाम के शब्द आपको दिखाई देते हैं ना, मतलब कि यहाँ पे तो आपको ये भी सर्वनाम दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे ये शब्द है ना, मीठे मीठे, मीठा नाम किसके लिए है मुझे ये बताइए। व्यंजन है ना, उसके बारे में तो बताई जा रही है, उसकी विशेषता ही तो है मीठे। तो आपको ये देखना है यहाँ पे कि हाँ व्यंजन मीठे है, तो इसका मतलब व्यंजन तो हो गया विशेष्य है और मीठे हो गया विशेषण। तो चलिए ये बात आप समझ ली। अगला एक और देख लेते हैं कि भाई काली बिल्ली आई, तो यहाँ पे ये संज्ञा है और ये है विशेषण। कैसे देखिए, बिल्ली का जो, बिल्ली की जो विशेषता क्या है, काली है, है ना। तो काली विशेषता है, तो बिल्ली क्या हो गई यहाँ पे, यहाँ पे बिल्ली हो गई विशेष्य। मतलब कि वो संज्ञा या सर्वनाम शब्द जिनकी विशेषता बताई जाती है वो क्या कहलाता है, विशेष्य कहलाता है। वो देखिए यहाँ पे ये जो बिल्ली खुद क्या है, विशेष है, और विशेषता क्या है, काली है, इसीलिए मैंने ये पहले लिखी। अब चलिए मैं आपको देखिए परिभाषा बता देता हूँ ताकि आपको और समझ में आ जाए, ताकि कंफ्यूज ना हो कहीं पर भी। जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता प्रकट की जाती, देखिए यहाँ पे की कि नहीं की, जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता, ये देख लीजिए, विशेषता प्रकट की जाती है उसे तो कहते हैं विशेष्य। ये शब्द व्यंजन है ना, ये विशेष्य है, बिल्ली है ना, ये विशेष्य है, है ना, ये ध्यान रखना। और जो विशेषता सूचक शब्द होते हैं उन्हें तो विशेषण कहते ही हैं। अब ये विशेषण होते हैं कभी तो शब्द के आगे लग जाते हैं और कभी पीछे लग जाते हैं। कैसे देखिए, मतलब कि शब्द क्या, कभी विशेष्य विशेष्य से पहले आ जाते हैं और कभी विशेष्य के बाद में। कैसे? जैसे कि यहाँ पे देखिए ये विशेष्य, ये विशेष्य और इससे पहले आगे ये विशेषण शब्द। यहाँ पे ये बात बताई जा रही है कि विशेषण शब्द कभी आगे या पीछे हो सकते हैं। यहाँ पे तो आगे देखिए ये जो विशेष्य, ये बिल्ली विशेष्य, तो इसके आगे आ गया ये मीठे मीठे, ये जो है ये भी इसके आगे आ गया। चलिए आगे देखते हैं हम एक उदाहरण जो इसके पीछे भी कभी कभी ये विशेषण आ सकते हैं। देखिए पीछे क्या, ये छात्र बुद्धिमान है। यहाँ पे देख लीजिए ये छात्र बुद्धिमान है, तो देखिए ये छात्र की विशेषता बताई जा रही है ना, तो छात्र तो हो गया विशेष है और ये हो गया बुद्धिमान क्या विशेषण। और ये फल बहुत मीठे, तो फल तो हो गया क्या विशेष और बहुत मीठे, यानी ये जो बहुत मीठे हैं ना, तो ये बहुत मीठे क्या हो गया विशेष हो गया। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है, यही तो होता है विशेषण और विशेष्य। देखिए यहाँ पर मैंने आपको ये बताया कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता, ये जो question है ना बहुत ही मोस्ट है आपके एग्जाम की दृष्टि से। तो दोस्तों देखिए आपने विशेष्य के बारे में आपने जान लिया, अब देखिए आपको जानना है उद्देश्य विशेषण क्या है और विधेय विशेषण क्या है। तो उसके लिए मैं आपको कुछ भी नहीं बताऊंगा, आपके एग्जाम के अंदर एक question आएगा क्या कि चतुर बालक अपना काम कर लेते हैं, इसके अंदर उद्देश्य विशेषण है या विधेय विशेषण है, या फिर ऐसा question आ जाएगा निम्न निम्न पंक्तियों में उद्देश्य विशेषण किन में है, ऐसा कुछ question आएगा आपका। तो आपको क्या करना, देखिए मैं आपको उद्देश्य विशेषण और विधेय विशेषण के बारे में बता देता हूँ। उद्देश्य उद्देश्य विशेषण है वो देखिए जो विशेष्य है ना, आपको ये देखना पड़ेगा पहले तो विशेष्य क्या है। विशेष्य क्या है, इस लाइन में विशेष्य आपको पता चल गया कि बालक है, जिसकी विशेषता बताई जाती है वो शब्द खुद विशेष्य होता है, जिस चीज से विशेषता बताई जा रही है वो क्या हो गया, विशेषण हो गया। तो देखिए जिसकी विशेषता, किसकी विशेषता बताई गई इस लाइन में, तो बालक की विशेषता बताई गई है ना, तो फिर देखिए बालक तो हो गया विशेष्य और चतुर क्या हो गया विशेषण। लेकिन अब यहां ध्यान रखना, अब इस विशेष्य से पहले अगर जो विशेषण आएगा ना तब तो हो जाएगा उद्देश्य विशेषण, और इस विशेष्य से पहले अगर बाद में अगर विशेषण आता है तो हो जाएगा विधेय विशेषण। क्या विशेष्य से जो पहले विशेषण आएगा तब तो होगा उद्देश्य विशेषण, और विशेष्य के बाद में अगर विशेषण आता है तो हो जाएगा क्या विधेय विशेषण। आपके सामने ऑप्शन लिखे हुए हैं, सॉरी जो एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, इनको आप देखिए और समझ लीजिए उद्देश्य विशेषण क्या होता है और विधेय विशेषण क्या होता है। क्योंकि देखिए इसमें मैं आपको पूरा अगर परिभाषाएं लिख के बताऊंगा तो फिर उसमें कोई मतलब नहीं रहेगा ना, क्योंकि देखिए डायरेक्ट आपको बताना जरूरी है कि कैसा question पूछा जाएगा और कैसा question ऐसा आएगा कि निम्न में से विधेय विशेषण है, तो फिर इस ऐसी लाइन होगी तो आप इसी को राइट करोगे ना कि भाई हाँ इसके अंदर विशेष्य पहले है और विशेषण बाद में है तो यही होगा विधेय विधेय विशेषण। हाँ भाई उद्देश्य विशेषण किसमें, तो हाँ भाई ये तो हो गया विशेष्य और इससे पहले अगर विशेषण आया तो क्या हो गया, उद्देश्य विशेषण। तो ये आपने जान लिया उद्देश्य विशेषण, विधेय विशेषण और विशेष्य के बारे में ये सारी जानकारी हमने यहाँ तक प्राप्त कर ली। अब देखिए, अब आता है मेन जो ये विशेषण का है ना, मेन क्या चीज है, विशेषण के भेद। विशेषण के भेद में देखिए सबसे पहला पांच भेद होते हैं, कहीं कहीं किताबों के अंदर चार भेद दिए होते हैं, कोई गाइड है चार चार देते हैं, कोई पांच देते हैं। तो देखिए पांच होते हैं। पहला गुणवाचक, परिणामवाचक, संख्यावाचक, संकेतवाचक, व्यक्तिवाचक, ऐसे पांच भेद होते हैं ना। हम सबसे पहले गुणवाचक विशेषण को देखेंगे। तो गुणवाचक विशेषण के अंदर आपको अब देखिए, आपने मुझे पता आपने सोचा होगा हाँ इसके अंदर तो सारे गुण गुण की बात होगी। नहीं भाई, यहाँ पे गुण गुण की बातें नहीं होगी। यहाँ पे देखिए आप इसको ये नाम से ऐसे मत समझ लेना कि हाँ भाई उस पंक्ति में जिस शब्द में हमें गुण दिखेगा उसको राइट कर देंगे। नहीं भाई, गुण तो आपको अब अच्छा वहां पे लिखा हो गया ये अच्छा आदमी है, तो आदमी का गुण क्या अच्छा हो गया ना, तो आप उसको कर दोगे। हाँ भाई ये तो मान लिया गुण, अब कहीं पे लिखा होगा ये बुरा आदमी है, है ना, कहीं दोष भी तो लिखे होंगे, कहीं रंग भी लिखा होगा। तो ये आपको खाली गुण से मतलब नहीं रखना है, मतलब कि यहाँ गुण से क्या तात्पर्य है पता है, यहाँ गुण से मतलब कि गुण से तात्पर्य है कि किसी भी व्यक्ति या वस्तु की विशेष स्थिति, विशेष दशा, विशेष दिशा, विशेष रंग, विशेष गंध, विशेष काल, विशेष स्थान, विशेष आकार, विशेष रूप, स्वाद, बुराई, अच्छाई, ये सारी विशेषता बताई जाती ना, तब वहां गुणवाचक विशेषण होता है। मुझे पता है आपने यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं लिखा है, आपको कैसे पता चलेगा कि हाँ ये आपने क्या बोल दिया। चलिए मैं आपको पूरा डिटेल में बता देता हूँ ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पर देखिए कि जो मैंने आपको अभी चीज़ बताई थी ना क्या, कि भाई किसी भी वस्तु या व्यक्ति की विशेष स्थिति, विशेष दशा, विशेष दिशा, रंग, गंध, काल, स्थान, आकार, ऐसी चीज़ें होती है ना, जो ये गुणवाचक विशेषण के अंदर ये शब्द आते हैं। कैसे कैसे देखिए, पहली चीज यहाँ पे देखिए गुण या दोष। गुण या दोष के अंदर कौन से शब्द आ सकते हैं देखिए, अच्छा, कोई वाक्य लिखा होगा उसके अंदर अच्छा, बुरा, सरल, परिश्रमी, ईमानदार, सच्चा, झूठा, दानी, दयालु, कृपण, भला, विनम्र, ये जो दयावान, विशिष्ट, ये जो शब्द है ना, ये गुण या दोष के लिए आते हैं। अब रंग, विशेष रंग, जैसे कि आ, काला, पीला, नीला, हरा, लाल, सुनहरा, ये जब नाम देखो ना आप उस लाइन में कि इस व्यक्ति का रंग तो काला है, तो अब देखिए ये काला क्या हो गया, है ना, काला हो गया कि इस व्यक्ति का रंग क्या है, काला है, तो ये काला क्या हो गया, काला एक विशेषण हो गया। कौन सा विशेषण हो, गुणवाचक विशेषण हो गया, बस इतनी सी बात है। चमकीली, चमकीला, गुलाबी, सतरंगी, चितकबरा, ये जो रंगों के नाम है ना, यहाँ पे चितकबरा आप देख लो तो वहां घबरा मत जाना, ये चितकबरा भी एक गुणवाचक विशेषण का शब्द है।
अब देखिए आकार में, आकार में क्या है, छोटा, बड़ा, गोल, ऊंचा, लंबा, चौड़ा, तिकोना, चौकोर, ठिगना, विशाल, सूक्ष्म, ये भी गुणवाचक विशेषण के शब्द है। खट्टा, मीठा, ये स्वाद में देख लीजिए, मधुर, कड़वा, नमकीन, तिक्त, कसेला। स्पर्श में कठोर, नरम, खुरदरा, कोमल, चिकना, स्निग्ध, सुगंधित, ये गंध के अंदर देख लीजिए, दुर्गंध पूर्ण, खुशबूदार, बदबूदार, सौंधा, गंधहीन। अब देख लीजिए कुछ दिशाओं के नाम, उत्तरी, पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी, पश्चिमोत्तर, पाश्चात्य, भीतरी, बाहरी। ये भीतरी और बाहरी, इसको भी याद रखना कहीं गलत नहीं हो जाए, भीतरी बाहरी। अब देखिए दशा, दशा के अंदर देखिए नया, पुराना, स्वस्थ, बीमार, रोगी, फटा हुआ, अस्वस्थ, बिगड़ा हुआ, ये सारी चीजें दशा के अंदर आती है। अवस्था के अंदर देखिए युवा, बूढ़ा, अंधेड़, प्रौढ़, तरुण, सूखा, गीला, तरल, ठोस, ये सारी चीजें अवस्था के अंदर बताई जाती है। ग्रामीण, भारतीय, रूसी, बनारसी, देसी, विदेशी, बाहरी, लखनवी, अमेरिकी, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, ये सारी चीजें स्थान के बारे में हमें ज्ञान करवाती है। आधुनिक, प्राचीन, ताजा, पुराना, बासी, ऐतिहासिक, नया, दैनिक, वार्षिक। तो ये क्या हो गया, काल हो गया। ये क्या हो गया, स्थान हो गए। स्थानों के मतलब कि एक विशेषता बताई जाती है ना, यहाँ पे ऐसे नाम नहीं है, ये स्थान का आप, मैंने अभी नाम बोला, नाम नहीं है, ये ध्यान रखना ना, नाम तो होते तो फिर संज्ञा में आ जाते, आपको पता होगा। देखिए ये देखिए एक विशेषता बताते हैं कि ये अमेरिकी बड़ा अच्छा है, तो इसका अमेरिकी, अमेरिकी नाम ये विशेषण के अंदर आएगा। ऐसा नहीं है कि भाई इसके देश का नाम लिया जा रहा है ना, उसकी विशेषता है कि अमेरिकी है, ये एक अमेरिकी है, तो ये क्या हो गया, एक विशेषण हो गया। ये विदेशी है तो ये भी एक विशेषण हो गया। ये देसी है, ये बनारसी साड़ी है, ये रूसी है ना। तो ये सारी चीजें, इन सारी चीजों को आप खुद बना सकते हो आराम से। मैंने ये शब्द इसलिए बताए क्योंकि देखिए शब्द याद रहेंगे तभी तो होगा ना कुछ। तो आपके सामने ये शब्द लिखे हो, इनको दो तीन बार पॉज करके आप इसको तीन, तीन बार या चार बार कम से कम पढ़ लीजिए, ताकि आपको हमेशा ये आपके दिमाग में बैठ जाएंगे। चलिए हम अगला कुछ पढ़ते हैं, कौन सा भेद है। तो ये था हमारा गुणवाचक विशेषण। देखिए मैंने आपको बता दिया कि गुण में खाली गुण नहीं देखे जाते, हर चीज को देखा जाता, उसका रंग देखा जाता, आकार देखा जाता, स्वाद देखा जाता, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। और उसको आप पीछे जाके फिर से देख सकते हो, अगर आपने सही नहीं देखा उसको रोक कर आप दिमाग में बिठाए उन शब्दों को, आप दो तीन बार दोहराएं अपने दिमाग में, मन में, तो आपको अपने आप पता चल जाएगा। अब देखिए अगला जो भेद है ना, वो है परिमाणवाचक विशेषण। कौन सा है? परिमाणवाचक विशेषण। तो देखिए परिमाणवाचक विशेषण के अंदर मैंने दो एग्जाम्पल लिखे हैं, पहले आप इनको देखिए कि वह बाद में कुछ घी भी खाता है, वह बाद में कुछ घी भी खाता है, है ना। तो यहाँ पे देखिए आप कुछ को देख के आप करोगे कि ये अनिश्चितवाचक सर्वनाम, मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बता दी, अभी थोड़ी देर पहले ही बताई थी, इस, इसी वीडियो के अंदर बताई थी, तो ये आपको पता होगा, है ना। तो देखिए कुछ यहाँ पे क्या है, ये परिणाम परिमाण बताता है घी का। क्या बताता है? परिमाण, ये कितना है, कुछ कुछ तो है ना, ऐसा है नहीं कि है ही नहीं, मतलब कुछ है क्या, परिमाण है ये घी का। अब देखिए इसमें ये, हाँ मान लीजिए मैं मानता हूँ कि ये, हाँ ये अनिश्चितवाचक, अनिश्चितवाचक परिमाणवाचक विशेषण है, हाँ? अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है, लेकिन ये है तो परिमाणवाचक विशेषण ही ना। हाँ इसमें आप सर्वनाम मत लेके आ जाना ना, क्योंकि यहाँ पे देखिए संज्ञा आ गई, संज्ञा के साथ में अगर विशेषण आया तो विशेषण ही होगा। इसमें आप सर्वनाम, अगर यहाँ संज्ञा नहीं आती, कुछ भी संज्ञा का कोई शब्द नहीं आता, तब कुछ आप यहाँ पे सर्वनाम कर सकते थे आराम से। ये मैंने चीज़ पहले ही बता दी। अब देखिए अगला ऑप्शन क्या कहता है, पहलवान रोज चार किलो दूध पीता है। अब मान लीजिए यहाँ पे फिक्स निश्चित बात कह दी भाई इसने, कितना, चार किलो दूध। हाँ भाई मुझे पता दूध को माप नहीं सकते, लेकिन फिक्स है माप उसका चार किलो दूध है, चार किलो से एक बूंद भी ज्यादा वो नहीं पीता है। तो ये क्या हो गया, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण हो गया। चलिए अब आपको देखिए निश्चित और अनिश्चित, ये जो परिमाणवाचक विशेषण है ना, ये दो प्रकार का होता है। कितने, दो प्रकार का होता है, एक तो निश्चित परिमाणवाचक, एक अनिश्चित परिमाणवाचक। कैसे देख लीजिए, यहाँ पर ये लिखा है, पहला देख लेते हैं हम निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। तो ये देख लीजिए यहाँ पे है कि निश्चित परिमाणवाचक विशेषण के अंदर जो शब्द आते हैं ना उनको मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि अग-, अगर लिखा हो कि पाँच किलो मुझे घी चाहिए, तो फिर आप आराम से निश्चित परिमाणवाचक कर देना। दस क्विंटल गेहूँ चाहिए तो आप आराम से निश्चित परिमाणवाचक कर देना। इसी प्रकार ये सारी चीजें देख लीजिए, एक तोड़ा सोना चाहिए, दस मीटर कपड़ा, ये सारी चीजें किसमें आएगी, निश्चित परिमाण। निश्चित बात की जाइए यहाँ पे, एकदम निश्चित फिक्स बात की जा रही है, तो यहाँ पे आप बिना सोचे समझे क्या करोगे, निश्चित परिमाण वाचक, मण भर, एक एकड़, तो ये सारी चीजें किसमें आएगी, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण के अंदर। अनिश्चित परिमाणवाचक में देखिए ढेर सारा मक्खन, बहुत सी लस्सी, कुछ घी, कई किलो दही, पचासों मण गेहूं, तनिक अचार, थोड़ी चटनी, जरा आपको पढ़ते ही ये पता हो जाएगा कि हाँ ये भैया निश्चित बात कही गई है। ढेर सारा मक्खन, अब इसमें ये फिक्स नहीं है ना कि भाई मक्खन कितना है, बहुत सी लस्सी, अब लस्सी कितनी है, ये दो गिलास है या तीन गिलास है या दस गिलास है, अब लस्सी है फुल, अब ये पता नहीं है कितनी लस्सी है, तो ये किसमें आ जाएगा, अनिश्चित वाचक परि, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आ जाएगा। दोस्तों ये तो थे अपने विशेषण के दो भेद मैंने बता दिए, और अब हम आगे पढ़ेंगे संख्यावाचक विशेषण के बारे में, मैं आपको पूरी जानकारी दे दूंगा। उसके बाद में एक सार्वनामिक विशेषण और उसके बाद में आएगा व्यक्तिवाचक विशेषण। अगले पार्ट के अंदर मैं इसके कुछ पीछे आए हुए question लेने वाला हूँ, कुछ एग्जाम के अंदर जो question आए थे ना उनको लेने वाला हूँ। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।